हे गाइस आज मैंने ऑर्डर किया एक प्रोडक्ट जिसका नाम है BenQ ScreenBar Halo और बेसिकली ये एक लाइटिंग डिवाइस है आपके मॉनिटर या डेस्कटॉप स्क्रीन के लिए।
मैं इसका यूज़ बताता हूँ, इसको अनबॉक्स करूंगा, रिव्यू करूंगा, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले सवाल ये कि मैंने इसे बाई क्यों किया, मैंने इसे परचेस क्यों किया। देखिए दोस्तों, मैं एक इन्फ्लुएंसर हूँ, यूट्यूबर हूँ और वीडियो एडिटिंग मैं घंटों करता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे, खास करके रात के समय में। कई लोग कोडिंग भी करते हैं, प्रोग्रामर हैं, स्टूडेंट्स हैं या फिर पढ़ाई भी करते हैं। तो वैसे सिचुएशन में क्या होता है ना कि अगर आप अंधेरे के समय में, रात में अगर आप काम कर रहे हैं और कोई भी लाइट ऑन नहीं है या फिर लाइट ऑन भी है तो स्क्रीन पे ग्लेयर आता है आपके, या फिर अगर लाइट ऑफ करके काम कर रहे हैं तो आपकी आंखों पे डिजिटल स्ट्रेन आता है और बहुत जल्दी आप थक जाते हैं, आप वो आउटपुट नहीं दे पाते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इन्वायरमेंट का जहां आप काम कर रहे हैं, लाइटनिंग जो सराउंडिंग्स है वो बहुत कंफर्टेबल रहे ताकि आप बेहतर तरीके से काम करें, लंबे समय तक काम कर सकें और आपकी आंखों पे कोई इसका बुरा असर ना पड़े दोस्तों। इसीलिए मैंने ये BenQ की तरफ से आने वाला ScreenBar Halo परचेस किया। ये एक बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट है। आइए शुरुआत करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग के साथ, बाद में बताएंगे कैसे सेटअप करेंगे स्क्रीन पे और साथ में इसका पूरा रिव्यू आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहे हैं दोस्तों। प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, इस वीडियो में बने रहिए।
तो ये रहा इसका बॉक्स पैक। बॉक्स पैक काफ़ी प्रीमियम है और इसके अंदर एक और आपको बॉक्स मिलता है, तो उसको निकालते हैं हम और इसको अनबॉक्स करके आपको दिखाते हैं। पैकेजिंग बहुत बढ़िया आया है, एज जैसा कि मैं सोचा था बिल्कुल वैसा ही है। और अब देखिए कि बॉक्स के अंदर क्या-क्या कंटेंट आपको मिलता है। तो सबसे पहले आप देखिए फर्स्ट लुक इसका, कितनी प्रीमियम टाइप से पैकिंग की गई है, लग रहा है देखने से ही कुछ बढ़िया चीज़ के अंदर है। तो सबसे पहले ये जो चीज़ है ScreenBar Halo, यहाँ पे इसके अंदर आपको मिलता है यूज़र मैनुअल्स वगैरह है I think, और एक फोम है जो कि आप लगा सकते हैं सेफ्टी के लिए अपने। मैनुअल है, आप पढ़ सकते हैं क्विक स्टार्टर गाइड। और ये जो है आपको बैटरीज मिलती हैं जो कि आपको इसके वायरलेस कंट्रोलर में लगाना होगा ताकि ऑपरेशन हो सके। और ये जो है आपका कर्व मॉनिटर के लिए अटैचमेंट है जो कि आपको लगाना होगा। अगर बहुत सारे लोग कर्व मॉनिटर लगाते हैं उसको ये इस्तेमाल करने के लिए है। और ये है आपका फाइनली एक वायरलेस कंट्रोलर जो कि कंट्रोल करेगा आपके इस ScreenBar को। तो wow, what a wonderful look, बहुत बढ़िया है, वाह। मतलब बहुत ग्लॉसी फिनिक्स, बहुत ही प्रीमियम फील दे रहा है ये। और ये देखिए ये रोटेट भी कर रहा है। तो अब इसको हमको इसके अंदर इंस्टॉल करना होगा तब जाके ये काम करेगा। और ये है आपका मेन ScreenBar. तो इस रैप को हम हटाते हैं और आपको दिखाते हैं। फिर बिल्ट एंड फिनिशिंग बहुत ज़बरदस्त है एज एक्सपेक्टेड, BenQ का लोगो और ये आपका ScreenBar.
बढ़िया है फर्स्ट इंप्रेशन इसका। और ये यूएसबी है जो कि आपको मॉनिटर के अंदर लगाना होता है, और एक्स्ट्रा कुछ आपको फोम वगैरह दिया है कि आप उससे क्लीन वगैरह कर सकते हैं या फिर मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं।
इसे इंस्टॉल करना बिल्कुल ईजी है और आसानी से हो जाता है। गाइज ये जो ग्रिप देख रहे हैं आप, ये पूरा रबराइज है, रबर का है, यानी यहाँ पे, यानी आपके मॉनिटर पे कहीं भी कोई स्क्रैच नहीं आएगा आप इसे जब इंस्टॉल करेंगे।
और ये देखिए, ये लाइट जो है आपको बैक लाइट है, यानी पीछे की तरफ का लाइट है, front light के अलावा पीछे का लाइट भी इसमें दिया गया है।
तो सबसे पहले ज़रूरी है ये चीज़ देखना कि आपका मॉनिटर जो है फ्लैट है या फिर कर्व्ड है। तो कर्व्ड है तो अगर तो आपको उसका अटैचमेंट जो है वो इस्तेमाल करना होगा बीच में यहाँ पे, और नहीं तो फ्लैट है मेरी तरह तो आपको बस यहाँ पे लगा देना होगा सिंपली। और साथ में जो यूएसबी पावर है वो आपको यूएसबी पोर्ट में इसमें लगाना होगा। आपके अगर मॉनिटर में यूएसबी पोर्ट नहीं है तो आप कहीं भी एक्सटर्नल कोई भी चीज़ में लगा सकते हैं जो यूएसबी पावर देता है। तो मेरे में है पोर्ट, मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो इसको हम लोग यहाँ पे लगाएंगे, तो बैक साइड में ले जाएंगे और अपनी सहूलियत से ये देखिए सेंटर पॉइंट में कर लेंगे। सेंटर बिल्कुल फिक्स हो गया, इस साइड भी इतना, इस साइड भी इतना, और ये बिल्कुल आराम से कवर कर लेता है पूरा स्पेस। अब ये जो है इसे हम लोग पीछे लगाएंगे, पीछे से घुमाते हैं मॉनिटर को। तो ये देखिए इधर पोर्ट है, देख रहे हैं आप। तो इसको बस सिंपली आपको यहाँ पे किसी एक में लगा देना होगा। मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ओके।
ये देखिए यहाँ से पीछे का लाइट जलेगा और ये फ्रंट का। ये है आपका कंट्रोलर जो कि वायरलेस है, यहाँ से आप पावर ऑन कर सकते हैं। देखिए लाइट जो है ऑन हो गया, ये फ्रंट और बैक दोनों ही ऑन हो गया क्योंकि इस मोड में अभी दोनों एक्टिवेट है। आप चाहें तो इंडिविजुअली एक एक को भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये बटन प्रेस करना होगा। एक बार एक्टिवेटेड है तो ओनली फ्रंट, फिर back, back and front both. Live demo देखिए, अभी दोनों जल रहा है। अब एक बार प्रेस किया, only front, again press, only back and again press, front and back both. तो ये आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगला चीज़ आपको दिखाते हैं। आप चाहे तो इसकी brightness को बढ़ा सकते हैं इस रिंग को रोटेट करके, या घटा भी सकते हैं, जैसे मैंने बढ़ा घटाया। लाइव देखिए यहाँ पे मैं इसे इधर कर रहा हूँ तो ये घट रहा है और इधर करूँगा तो ये बढ़ रहा है। इसके बाद यहाँ पर टेम्परेचर को भी आप इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे देखिए न्यूट्रल किया, अब इसे मैं टेम्परेचर को बढ़ा रहा हूँ तो इंक्रीज़ हो गया टेम्परेचर। अब टेम्परेचर को मैं घटाने जा रहा हूँ, तो इस तरीके से आप टेम्परेचर को भी घटा बढ़ा सकते हैं। देखिए आप लाइव डेमो देखिए किस तरीके से फील देता है आपको। देखा आपने, ये है इसका कमाल। अब टेम्परेचर को मैं घटा दिया। अब यहाँ पे फेवरेट बटन दिया गया है, यानी जो आपका बेस्ट सेटिंग है वो बार बार आपको नहीं करना पड़े, वन टाइम बस आइए आप वहाँ पे प्रेस कीजिए, आपका फेवरेट सेटिंग जो है वो एक्टिवेट होकर मिल जाएगा आप।
ऑटो डिमिंग इसका बहुत कमाल का है।
देखिए ऑटोमेटिकली ये सेंस करता है पूरा एनवायरनमेंट कैसा है, उस हिसाब से आपको परफेक्ट सुटेबल लाइट आपको यहाँ पे देता है ताकि आपकी आंखों को बेहतरीन सुकून मिल सके।
और फाइनली इसे आप ऑफ कर सकते हैं।
गाइज ये one of the most premium class का आप कह लीजिए वायरलेस कंट्रोलर आपको इसके साथ देखने को मिलता है, जो कि दूसरे किसी लाइटिंग डिवाइस के साथ ऐसा प्रीमियम क्लास का आपको वायरलेस कंट्रोलर नहीं देखने को मिलेगा। मैं ऐसा क्यों क्यों कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि देखिए दोस्तों, इसके साथ जो आपको सेंसर्स वगैरह आते हैं वो बहुत बढ़िया आते हैं। इंट्यूटिव टच सेंसिटिव कंट्रोल के साथ आता है, जो कि इसके लाइफ टाइम को इंक्रीज करता है। अगर फिजिकल बटन होते हैं तो इतना लंबा नहीं चलता। दूसरा, ये बिल्ट इन प्रॉक्सिमिटी सेंसर के साथ आता है, जो कि एक्सटेंड करता है इसके बैटरी लाइफ को, और साथ साथ जो बियरिंग वगैरह है इसमें वो भी बहुत बढ़िया और हाई क्लास का दिया गया है, ताकि लाइफ लॉन्ग अच्छे से चले। और डेस्क पे एक जगह रख दीजिए इसे, आपका कोई भी स्पेस नहीं लेता, वायर का कोई लफड़ा नहीं है, तो आपका डेस्क काफ़ी अच्छा यूटिलाइज होता है इससे। इस ScreenBar के brightness को और कलर टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं, रेंजिंग फ्रॉम 2700 के टू 6500 के तक आप इंक्रीज या डिक्रीज करके एडजस्ट कर सकते हैं, और जितना आपको बेहतर लगता है वो आप कर सकते हैं। साथ साथ आप इसके जो brightness इंक्रीज या डिक्रीज होगा या फिर जो कलर इंक्रीज या डिक्रीज होगा वो दोनों साइड होगा। बैक साइड करना चाहते हैं बैक साइड भी होगा, फ्रंट साइड करना चाहते हैं वो दोनों में इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा ये चीज़। दोस्तों
अब आइए इसे जो प्रामाणिकता या सर्टिफिकेशन मिला हुआ अलग अलग इंस्टीट्यूशन या अथॉरिटीज़ द्वारा अक्रॉस मल्टीपल स्टैंडर्ड, उनमें कुछ प्रमुख मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे आई ट्रिपल ई की अगर बात करें स्टैंडर्ड फॉर एलईडी ल्यूमिनरीज के लिए, तो ये quality flicker free LED light source माना गया है। इसके अलावा आई ई सी जो कि ब्लू लाइट स्टैंडर्ड के तहत ड्यूअल सर्टिफिकेशन इसे मिला हुआ है for no blue light hazard. इसके अलावा आर ओ एच एस कंप्लायंट की तरफ से इसका असेसमेंट किया गया है कि ये ह्यूमन को एक्सपोजर में रखने पे इस लाइट में कोई नुकसान होता है या नहीं, और पाया गया है कि इसमें कोई नुकसान नहीं है दोस्तों।
चलिए अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। दोस्तों देखिए, जब से मैं इस्तेमाल किया ये वीडियो बनाने के 4-5 दिन के बाद मैं कंक्लूजन बता रहा हूँ आपको, और वाकई में सच पूछिए तो ये मुझे बहुत बढ़िया लगा और काफ़ी सुकून। अब मैं इस लाइट की वजह से घंटों अगर 4-5 घंटे 6 घंटे ही बैठ जाता हूँ तो मुझे बिल्कुल स्ट्रेस नहीं होता है, आराम से कंफर्टेबली हम काम कर पा रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ कि डेस्क पे अगर कुछ पढ़ना हो तो लाइट रूम का जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पे बस इसी लाइट के नीचे आप अपना बुक्स रख लीजिए, नोट है, कुछ भी आप पढ़ सकते हैं इसी लाइट, सफिशियंट है बिल्कुल। बहुत आसान से, बहुत आसानी से कोई भी आपका वर्क और डॉक्यूमेंट हो, आप इसका front light ऑन कर लीजिए, आप काम करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइज मेरा फाइनल कंक्लूजन और वर्डिक्ट यही है कि BenQ ScreenBar Halo बहुत ही प्रीमियम और एक बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है। अगर आपको अपनी आंखों से प्यार है, अगर आप सेटल नहीं करना चाहते, कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते किसी और चीज़ से, और करना भी नहीं चाहिए क्योंकि आंखें जो है बहुत कीमती होती है, और अगर आप इस प्रोफेशन में हैं, फील्ड में हैं, कोडिंग के, वीडियो एडिटिंग, कंप्यूटर में बैठते हैं, तो आपको ज़रूर ये चीज़ लेना चाहिए। और मैं इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप जाके इसे चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks a lot for watching guys, bye bye.